सिर्फ एक ओईल हर रोज अप्लाई करने से आपको क्या बेनेफिट्स मिलते हैं ओईल अप्लिकेशन का क्या महत्व है ओईल अप्लिकेशन ये दिनचरिय में आईरवेड में क्यों कहा है क्यों कहा है कि ओईल को हर रोज अप्लाई करना चाहिए क्यों यह topic इतना ज्यादा important है we are gonna talk about in this video ऐसे कई studies हुए है जहाँ पर कुछ painkiller application diclofenac gels जो हम बाहर से दर्द कम करने के लिए लगाते हैं उसे internal side effects पाए गए internal side effects जैसे के liver failure तो हमें जानना चाहिए कि हर रोज oil application अगर हम करते हैं तो इसके जो active ingredients है इसके जो active principles है वो directly bloodstream में absorb होकर हमें वो desired benefits internal and externally मिल रहे हैं तो यह आज का हमारा topic है नमस्ते everyone welcome back to jovies अश्टांग रिदय सूतरस्तान 2nd chapter 8th verse बहुत ही सुन्दर तरीके से explain किया है easy language में one by one let's understand oil application नित्य कहा है यानि हर रोज हमें इसे apply करना चाहिए अभ्यंगम आचरे नित्य सर जरा जरा यानि aging it's the best anti-aging treatment aging जो है premature aging aging fine lines wrinkles यह सारे को यह चीजों को prolong कर रहे है जरा श्रम श्रम यानि tiredness it relieves us from the tiredness confidence बढ़ रहा है तो थकावत लग रहा है या आलसीपन लग रहा है वो निकलने वाला है अगर हर रोज oil apply कर रहे है तो श्रम वातहा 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 is a very important term in this entire shlog and it relieves the joint pain, the muscle pain, the headache, the migraine जितने भी वात रोग है वात का श्रमन हो रहा है वात को balance कर रहे है वात यानि वायू इसका दूसरा line है दुरुष्टी प्रसाद यानि यह eyesight को improve करता है कई patients ने पाद अभ्यंग या शिरो अभ्यंग शिरो पीचु ऐसे कई procedures वीडियो में देखे है और उन्होंने वो result देखे है कि सिर्फ पाद अभ्यंग यह ने पेरो कोईल अप्लिकेशन से बोडी कोईल अप्लिकेशन से आखों पर किस तरह का फरक पड़ा है and it's not something that is concluded through observation but it is documented as well it is evidence-based science something that we are going to talk about and something which is explained 5,000 years ago in Ayurvel so coming to our topic again दुरुष्टी प्रसाद पुष्टी पुष्टी यानि शरीर को बल दे रहा है शरीर के जो धातूज है उसको nourishment मिल रही है हमारे शरीर के साथ धातूज है one by one उत्तर उत्तर धातूज को nourishment मिलती है हम जो भी खाना खाते है उससे बहुत ही सुंगर दरीके से explain किया है हमारे इस साथ धातूज है साथ पिलर्स है और इन साथो टिशूज को nourishment मिल रहा है जिससे कि हम जो भी खाना खा रहे है उससे और हम जो भी apply कर रहे है उससे सो positive and negative अगर हम अच्छी चीज़े apply कर रहे है तो उसका positive result मिल रहा है जितने अच्छे ingredient जितने herbs extract form है जितने अलग तरह के oils है उतने benefits और जितने हम painkillers है अलग-अलग तरह के applications कर रहे है उतने desired result उतने उसके effects सो दुष्टी प्रसाद पुष्टी आयू आयू याने इट प्रोलॉंग आर लाइफ स्पैन आयू स्वपन स्वपना इंडूस गुड़ स्लीप सभी ने उद्वरतन की वीडियो को follow किया है एक sitting जो हम लोग ने उद्वरतन घर पे कैसे करना है और सभी ने experience किया यह सारे benefits जो हम इस वीडियो में बात कर रहे है उद्वरतन यानि एक application powders की कुछ application करने से नींद कैसे improve हो रही है confidence कैसे बढ़ रहा है internally satisfaction यह overall sense of well-being किस तरह से आ रहा है similar goes with the oil application सूतवक्तवा नरिशस दे स्किन दर्द्यकृत विच इपनेंस अ गुड फिजीक शरीर को मजबूती देने का ताम है अभ्यंग अगर हम हर रोज कर रहे है तो तही आयुर्वधिक oils available है market में one of the best ever combination is the active ved India अभ्यंग मसाच ओल अभ्यंग मसाच ओल कही द्रव्य extract form में present है कही द्रव्य जैसे के करंज, दशमूल, बला, नीम पत्र, मंजिष्टा और इसका बेस है तिल-तिल याने सीसेम ओल regularly to be applied over our body और ये ओल कही procedures जैसे कटी बस्ती, जानू बस्ती, मन्या बस्ती कही procedures के लिए कही patients ने use किये, कही free relieving treatments, pain relieving treatment जिसके बारे में हमने कही videos में share किया कि back pain के लिए आप simple घर का treatment कैसे कर सकते हो, यान, you know, the neck pain, the knee pain, joint pains के लिए या body pain के लिए, वात हा, it balances the वात दोश, कही वात रोगों के लिए oil का application, अलग-अलग तरह से अगर आप कर रहे हो, तो आपको किस तरह से आपके incurable, यानि असाध्यवात रोग भी पूरी तरह से reverse हो रहे हैं, तो ऐसे कही procedures जो हमने discuss किये, कटी बस्ती के तरह, वैसे cases पर, अगर हब ayurvedic oils apply करते हैं, जैसे के abhyanga massage oil of active with india, moving further, regular application is very important, उसी तरह से upton powder, यानि एक दिन oil application all over the body, और दूसरा दिन, upton powder, mix it with the oil, mix it in equal amount, and rub it all over the body, similar way, it's the abhyanga soap, many people are using various kinds of soaps, but just imagine for a basic purpose, अगर आप bhyanga soap, यार कोई भी ayurvedic soap इस्तमाल कर रहे हैं, तो उसके सारे benefits directly absorb होरे bloodstream में, और हमें वो internal benefits दिखाई देते हैं, a very important rule is to be done on regular basis, दिवाली इस दिन की शुरवात, यानि पहली अंगोर, first बात, हम ये सारे application से करते हैं, यानो, हम abhyanga tel लगाते हैं, उदवरतन powder लगाते हैं, upton powder लगाते हैं, और हमारे साल की शुरवात हम इस सारे combination से करते हैं, तो शुरवात तो कर रहे हैं, तो maintenance भी रहना चाहिए, we must regularly apply this, हमें ये पता है कि दिवाली की first बात पर हमें use करना है, but हर रोज अगर हम करने वाले हैं, तो ये सारे benefits हमें मिलने वाले, तो ये था आज का वीडियो, what is the mode of action, किस तरह से ये काम कर रहा है, हम आगे के आने वाले वीडियो में explain परने वाले हैं, this was all for today, do like and share this video further, कोई doubts, questions है, comment section में जरूर लिखे, until next time from Jovis and the team, look impressive, be progressive. कर दो न्यूंग पल कर रहा है, जा यूरा हुआएब कि कर दो